hello बच्चों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ गज। गज को इंग्लिश में अपन क्या बोलते हैं? Yard. को फीट में, इंच में, सेंटीमीटर में और मीटर में कैसे बदलते हैं। आज इस वीडियो में आप गज को फीट, इंच, सेंटीमीटर और मीटर में बदलना सीख जाएंगे। आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि गज को फीट में तो आपको एक मात्रक होता है, एक गज बराबर कितना होता है आपका? तीन फीट होता है। कितना होता है आपका? तीन फीट का क्या होता है? एक गज होता है। एक गज में आपका हुआ तीन फीट, याद रहेगा ना आपको। अब अपन इसको किस में बदलेंगे? इंच में। तो आपके लिए मैं बता दूं कि एक फीट में कितना इंच होता है, तो बारह इंच होता है। कितना इंच होता है? बारह इंच। एक गज तो तीन फीट हो गया, एक फीट कितना होगा? बारह इंच। तो एक गज में कितने इंच हो जाएंगे? तो तीन तो फीट हो गए, इंटू कितने का गुणा होगा? फीट को इंच में बदलेंगे तो बारह का, तो कितना हो जाएगा आपका? बारह तिया छत्तीस इंच। कितना हुआ है आपका? छत्तीस इंच। अब आपको गज को फीट में बदलना है तो एक गज कितना हो गया? तीन फीट। दो गज कितना हो जाएगा आपका? छः फीट। तीन गज कितना हो जाएगा आपका? नौ फीट। ऐसे बढ़ाते जाएंगे। अगर आपको दो गज निकालना है तो अपन छत्तीस में कितने का गुणा करेंगे? दो का गुणा करें तो वो इंच में बदल जाएगा। तीन गज निकालना है तो गज छत्तीस में कितने गुणा करेंगे हम? तीन का, तो ये कितना आ जाएगा? तीन गज आ जाएगा। ये तो होगा आपका गज का फीट में, गज का इंच में। अब अपन निकालेंगे एक गज में कितना सेंटीमीटर होता है। तो एक गज में कितना सेंटीमीटर, तो आपके लिए बता दूं, मैं फिर से लिखता हूं कि एक इंच, अब इस इंच को अपन किस में बदलेंगे? सेंटीमीटर में बदलेंगे। तो एक इंच में होता है दो पॉइंट चौवन सेंटीमीटर। कितना होता है? एक इंच में होता है दो पॉइंट चौवन सेंटीमीटर। तो इस छत्तीस में अपन कितने का गुणा करेंगे? दो पॉइंट चौवन का। तो दो पॉइंट चौवन का गुणा करेंगे अपन छत्तीस में, तो क्या आ जाएगा आपका? एक, वो किस में आ जाएगा? सेंटीमीटर में आ जाएगा। मतलब एक इंच, एक गज में कितना सेंटीमीटर होता है, तो अपन इनका गुणा करेंगे तो कितना आएगा आपका? इक्यानवे चुम्बालीस, दो अंक बाद दशमलव, है ना, सेंटीमीटर। तो एक गज में कितना सेंटीमीटर होता है? इक्यानवे पॉइंट चुम्बालीस सेंटीमीटर होता है। सीख गए ना आप। अब आगे बढ़ते हैं हम मीटर। अब मीटर में बदलेंगे तो ये हो गया आपका सेंटीमीटर में, तो इससे अपन मीटर में बदलेंगे तो चूंकि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है? सौ सेंटीमीटर का क्या होता है? एक मीटर होता है। अब अपने को एक सेंटीमीटर को किसमें बदलना है? मीटर में बदलना है, तो अपन एक सेंटीमीटर निकालेंगे। तो एक सेंटीमीटर में कितना मीटर हो जाएगा? तो दोस्तों ऐसी जो भी इकाइयाँ होती है जिसमें बड़ी से छोटी, बड़ी से छोटी इकाई का निकालते हैं तो अपन क्या करते हैं? बटे में चल जाएगा। ये सौ का चला जाएगा आपका एक के बटे में, तो ये क्या हो जाएगा आपका? सौ मीटर, एक बटा सौ मीटर। एक सेंटीमीटर में कितना मीटर होता है? तो एक बटा सौ मीटर होता है। अब इक्यानवे पॉइंट चौवालीस है तो आपका, तो एक गज, एक गज होता है आपका इक्यानवे पॉइंट चौवालीस सेंटीमीटर। अब अपन इसमें कितने का गुणा करेंगे, इसे मीटर में बदलने के लिए एक बटा सौ का, कितने का, एक बटा सौ का। अब इक्यानवे पॉइंट चौवालीस बटा कितना जाएगा आपका सौ। अब अपन इसे काट लेंगे, तो काट लेंगे तो कितना जाएगा, देखो इक्यानवे पॉइंट चौवालीस में अपन सौ का भाग देंगे, दो जीरो सौ में दो, दो अंक बाद दशमलव इधर की साइड जाएगी, तो इक्यानवे चौवालीस, तो दो अंक बाद तो यही सही, एक और दो अंक बाद और चली गई, इसके पहले कुछ नहीं तो क्या जाएगा जीरो, ये आ जाएगा आपका मीटर, ये बदल जाएगा आपका मीटर में। अगर समझ में एक गज में कितना मीटर होता है तो इक्यानवे जीरो दशमलव इक्यानवे मीटर होता है, इक्यानवे चौवालीस नौ एक चार चार मीटर। अब अपन शुरुआत से समझते हैं, एक गज में तीन फीट होता है तो अपने तीन में, अब उसे इंच में बदला तो एक फीट में कितना इंच होता है, बारह इंच, बारह गुणा कर लिया कितना का आपका छत्तीस इंच आएगा। उसके बाद एक इंच में कितना सेंटीमीटर होता है, दो पॉइंट चौवन सेंटीमीटर होता है। अपन ने गज को किसमें बदला, सेंटीमीटर में बदला, तो इसमें कितना गुणा कर लिया छत्तीस में दो पॉइंट चौवन का, तो ये कितना का एक गज में कितना सेंटीमीटर होता है, इक्यानवे पॉइंट चौवालीस। अब अपन ने इसको मीटर में बदले तो इसमें कितने का भाग दे दिया, सौ का। सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ का भाग देते हैं ना, तो ये अपन ने सौ का भाग दे दिया, कितना आया जीरो दशमलव नौ एक चार चार मीटर गज है। तो अपन तीन में तीन, एक गज कितना होगा तीन फीट का, तो कितना जाएगा तीन त्या नौ फीट। अगर गज को फीट में बदलना है तो कितने का गुणा करेंगे अपन, तीन का, कितने का, तीन का। अगर गज को सेंटीमीटर में बदलना है तो अपन को कितने का गुणा करना है, छत्तीस का गुणा करना है, जी जो भी संख्या दे रखेंगे। उसके बाद गज को अपने को सेंटीमीटर में बदलना है तो कितने का गुणा करेंगे हम, इक्यानवे पॉइंट चौवालीस का गुणा करेंगे। अगर आपको गज को मीटर में बदलना है तो कितने का गुणा करेंगे, जीरो दशमलव नौ एक चार चार का गुणा करना है। ठीक है बच्चों, आ गया होगा समझ में, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।